इसी तरश पर स्कूली विद्यार्थियों के आत्म आंकलन वब वर्तमान में उनके अध्यन शैली को लेकर सच्देवा न्यूपीटी कॉलेज वब माई एफम के इस सेंट तत्वाधान में ब्रेन ओफ सिटी का एक्जाम कंड़क्ट कराया गया। करने के उद्देश से अंचल के सिक्षन संस्तान सच्देवा न्यूपीटी कॉलेज वब माई एफम के समयुक तत्वाधान में ब्रेन ओफ सिटी का एक्जाम कंड़क्ट कराया। इसके तहद सर्देवा नियू पीटी कॉलेज वो माई एफेम की टेम जामूल डेवी स्कुल पहुंची और वहाँ एक्जाम आजित किया। कक्षा नौमी से कक्षा बारवी तक के विद्यार्थियों ने ये एक्जाम दिया। साथ ही सवालों में उलजे विद्यार्थि नजर आए और इस टास्क को पूरा भी किया। जामूल डेवी शाला के प्रिंसिपल ने इस पहल के लिए सर्देवा नियू पीटी कॉलेज वो माई एफेम की प्रशन सा दिल से की है। ये माई एफेम और सजदेवा के कॉलाबरेशन में जो एक्जामनेशन उठाए जीनिस अब दू सिटी ये ब्रिंद अफ दू सिटी जो एक्जामनेशन है। वाजता में एक बहुत अच्छा पहल है। पेंडेमिक काल के बाद बच्चे आज एकैडेमिक उनका क्या पोजिशन है। इस दो साल ने उनके एकैडेमिक पोजिशन को कितना एफेक्ट किया है। और कहां तक बच्चे आज बच्चे में तब उनकी परानी स्थिती में है या उस स्थिती थे नीचे गहा है यह मुल्यांकर किया जा रहा है इस इक्जैमिनिशन के द्वारा और यह एक बहुत अच्छा प्रयास है यह कहने को तो यह आई ओपनर होगा यह और इस बात की हमें जानकारी होगी एनालेसस होगा कि बच्चे पेंडमिक के बाद वो इंप्रूव कर रहे हैं या पेंडमिक स्थिती की पहली स्थिती थी वो उसी स्थिती में है और मैं धन्यवाद यापित करना चाहता हूँ माई एफम और सच्देवा क्लासस को और यह एक बहुत अच्छा सवालों में उल्जे विद्यार्थि उन्हें भी इस परिक्षा को काफी कारगार बताया है थांक्स तो माई एफम और सच्देवा कॉलेज आप अपने आपको शो कर सके हमारी केपबिलिटी इस परिप्रिवेस नौलेज इस अवरी गुट अपर्च्छा लगा क्योंकि इसमें हमें बहुत हमारी नौलेज को चेक करने के लिए बहुत अच्छा अपर्चुनिटी हमे हम अपने आपको शो कर सके हमारी केपबिलिटी इस परिप्रिवेस नौलेज इस अवरी गुट अपर्चुनिटी इस गिवें बाइफम तो में वेरी थांक्फुल तो थांक्स तो माय एफम और सच्देवा नियू यू पिटी कॉलेज ब्रेन ओफ सिटी एक्जाम कंड़क् बेसिक नौलेज जो हमने क्लास 11 में जो भी पड़ा उसके उसका एक ब्रेन बूस्टर है जिससे हमारे बेसिक नौलेज का भी चेक अप हो रहा है और हम अपने बेसिक नौलेज को अभी तक के थैंक्स तो सच्देवा एंड यू पिटी कॉलेज ब्रेन आप सिटी का एक्जाम बच्चों के लिए मिल का पत्थर साबित होगा क्योंकि वर्तमान में बच्चे सिख्षा के किस इस्तर पर पहुँच पाए हैं वो किस पोजिशन में हैं ये जान पाएंगे और अपने अध्यन में और प्रयास तेज कर अपने लक्ष की और ब उसके लिए शाहिन खान की रिपोर्ट